सब्सक्राइब करिए Dhanu Ki Duniya यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकॉन दबा लें ताकि आगे आने वाले वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिलते रहें।
जय श्री राधे मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Dhanu Ki Duniya में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, मंगल का गोचर हो रहा है 22 मार्च से।
22 मार्च को मंगल अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं, जिससे आपको क्या क्या प्रभाव पड़ने वाले हैं आपके जीवन पे, क्योंकि 22 मार्च से मंगल राशि।
इससे धनु राशि वालों को क्या फायदा होने वाला है, क्या असर पड़ने वाला है आपके जीवन में। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि बता दी, परिवर्तन होगा, मंगल उच्च हो जाएंगे। अभी जो जिस स्थान पे हैं उससे ऊपर की तरफ बढ़ेंगे और इससे सबसे बलशाली स्थान पे जाएंगे। उनका जो स्थान जिस पे वो ग्रहण करेंगे वो सबसे बलशाली स्थान होगा उनका। ये गोचर आपके लिए खास खुशखबरी लेकर आया है। मंगल ग्रह की ये गोचर 22 मार्च को होगा और 4 मई तक चलने वाला है। दोस्तों, मकर और ऊपर जाके ये मकर राशि में रहने वाले हैं। ये परिवर्तन धनु राशि से मकर में हो रहा है। दोस्तों, इस गोचर से एक साथ कई योग का निर्माण हो रहा है, कई योग बन रहे हैं, जिससे आपको इसका प्रभाव धनु राशि वाले पे भी पड़ेगा, देखने को मिलेगा। दोस्तों, और बेहतर ही अच्छे परिणाम भी मिलेंगे आपको, और क्या-क्या परिणाम मिलेंगे वो मैं जल्दी से आपको बता दूं। दोस्तों, अगर संतान की प्राप्ति नहीं हो रही थी, संतान से रिलेटेड कोई समस्या आ रही थी, तो आपको संतान की प्राप्ति होगी। पारिवारिक जीवन में बदलाव आएंगे आपके। कोई प्रॉपर्टी आपने खरीदी थी जो विवादित थी, इस समय उग्र हो सकता है विवाद, तो आपको विवादों से दूरी बना के रखनी है तो बेहतर रहने वाला है। कड़वे बोलने वाले से बचना चाहिए और आपको भी कड़वा बोलने से बचना चाहिए। इन सवा महीने बचिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। संतान पक्ष से अच्छी खबर मिलेगी। आपका कोई संतान जो है वो जॉब से रिलेटेड कोई परेशान था, जॉब नहीं मिल रही थी, तो इन दिनों उनकी सारी समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी, जिससे पारिवारिक जीवन आपका खुशहाल होने वाला है। इन दिनों धन लाभ भी पूरी प्रबल संभावना है, धन लाभ होने की ऐसे योग बन रहे हैं जिससे आपका धन लाभ होगा, रुका हुआ काम भी पूरा होगा, धन की प्राप्ति होगी। अगर आपका विदेशों में कोई लेन देन है, आप वहां से बिजनेस करते हैं, तो आपको प्रचुर मात्रा में धन लाभ होने वाला है। दोस्तों, इन दिनों अगर फिर भी आपको कोई समस्या आ रही है तो आप उपाय क्या करें, हनुमान जी के मंदिर में जाइए और उनकी पूजा अर्चना करिए और वहां दान पुण्य करिए, बजरंग बाण का पाठ करिए, जिससे आपके मन को शांति मिलेगी। अगर आप विद्यार्थी हैं तो सुंदरकांड का पाठ करें मंदिर में जाके, जिससे आपकी सारी समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी। अगर आप किसी प्रतियोगिता परीक्षा में, किसी प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने जा रहे हैं तो महावीर जी की पूजा करके जाइए, आपके सारे काम सफल होंगे।
तो दोस्तों हम लेते हैं यहीं पे विदा आप लोगों से। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और अगर आप मेरे इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपसे विनम्र निवेदन है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और बगल में नोटिफिकेशन बेल बटन भी दबा दें ताकि मेरे आने वाले अगले वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिलते रहें। तो चलिए मित्रों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री राधे, आपका दिन शुभ हो।